सास्त्र सनातम ग्यान YouTube सेनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है सास्त्रों में बहुत सारी बातों का जिक्र किया हुआ और उन्ही सास्त्रों के अनुसार चानक के निती में कुछ बाते कही गई है त्री हो या पुरुस हो इन तीन कामों से कभी भी सर्म नहीं करनी चाहिए जो सर्म करेगा उन्हें भविश्य में कभी कुछ मिल नहीं पाएगा आचारे चानक की के नुसार कहा गया है कि तीन काम ऐसे हैं जिनको करने में कभी भी सर्म नहीं करनी चाहिए सर्म करने पर भविश्य में नुकसान ही नुकसान होता है चानक की नहीं ये बात अपने निती यानि की ग्रंथ चानक की निती दरपन में सात्वे अध्याय की दूसरे स्लोप में बताई है चानक की कहते हैं कि वैसे तो सर्म स्त्रियों का एक आभूशन है लेकिन स्त्री और पुरुसों को धान संबंदी मामलों में सर्म नहीं करनी चाहिए इसके अलावा अन्य दो काम और भी हैं जो चानक के ने बताये हैं जिन्हें में सर्म का त्याग करने पर ही भविश्य में सुख मिलता है चानक के अनुसार कहा गया है बहुत कुछ बाते तो चलिए आज के इस वीडियो में वो तीन काम के वारे में मैं आपको बताता हूँ ऐसा क्या है वो तीन काम जिसे कभी भी हमें करने में सर्म नहीं करनी चाहिए आचानक के के अनुसार वो पहली बात यह है कि जो भी व्यक्ति धन से संबंधित कारियों में सर्म करता है उसे धन हानी का सामना करना पड़ सकता है यदि किसी व्यक्ति को उलहार दिया गया पैसा वापस लेना है और हम सर्म के कारण उससे अगर पैसा नहीं मांग पा रहा है तो यह लिश्चित ही धन की हानी होने वाली है अतर धन सर्बंधि कारियों में सर्म नहीं करना चाहिए यदि कोई व्यक्ति दूसरा है यदि कोई व्यक्ति भोजन करने में सर्म करता है तो वो भुखा ही रह जाएगा कभी कभी कुछ लोग रिष्टेदारों के यहां या फिर मित्रों के यहां भोजन करते समय सर्म करते हैं जो सर्म करते हैं वो कभी भी खाना नहीं खा पाते हैं और भुखे ही रह जाते हैं खाना खाने में कभी भी हमें सर्म नहीं करनी चाहिए तीसरी बात जो बताते हैं अच्छा विध्यार्थी वही है जो पिना सर्म किये अपने गुरू से सभी जिग्यासाओं से उत्तर प्राप्त करता है सिख्षा प्राप्त करने में जो विध्यार्थी सर्म करता है वह अज्यानी ही रह जाता है विद्यार्थी को पढ़ाई करते समय सर्म न करते हुए सभी प्रश्णों के उत्तर गुरु से प्राप्त कर लेना चाहिए जिससे भविश्य में किसी विशे में अज्यानी होने की स्थिदी से बचा जा सकते है तो चाला के नहीं ये तीन बाते बताई है जो जिनें करने से हमें सर्म नहीं करना चाहिए या तो वो इस्तरी हो या फिर पुरुस हो कोई भी हो इन तीन कामों में कभी भी हमें सर्म नहीं करने चाहिए अगर आप भी इस वीडियो से कुछ सीखे हो तो नीचे कॉमेंट करके हमें कुछ ने कुछ जरूर बता दीजिएगा कि आपने क्या सीखा है फिलहाल ये वीडियो आपको कैसा लगा बताना नीचे कॉमेंट करके है धन्यवाद